मैं हूँ आपका दोस्त एडवोकेट सुबोध गुपता कुछ जाने पहचाने से सवालों में एक सवाल ये लोग अक्सर पुछते हैं कि हमारे पास किसी वकील का नोटिस आया है तो क्या हम इसका जवाब खुद बना के भेश सकते हैं अगर कानूनी रूप से उत्तर दूँ तो उत्तर है हाँ आपको पूरा अधिकार है कि अगर किसी ने आपको नोटिस दिया है तो जरूरी नहीं है कि आप किसी वकील के माद्यम से ही नोटिस बेजवाएं आप खुद भी उस नोटिस का जवाब बना के भेज सकते हो दूसरी बात ये समझ लिजिए कि हर नोटिस का जवाब देना भी कानूनी रूप से बाइंडिंग नहीं है आप चाहें तो नोटिस का जवाब ना भी दें आप उसको इगनोर भी कर सकते हो ये चोईस भी आपके पास है आप मुख्य बात ये है कि जवाब दे या ना दे तो देखना पड़ेगा कि वो जो नोटिस है उसकी प्रिकृति क्या है उसकी नेचर क्या है उसका content क्या है उसमें क्या लिखा गया है matter कितना serious है कई technical तरह के नोटिस होते हैं जिनका जवाब एक समान्य विक्ति नोटिस आ गया तो बना दो जबाब, कोई दिक्कत नहीं है, मेट्रिमोनियल पती या पतनी के बीच में कोई छोटा मोटा डिस्प्यूट है, हो गया तो एक बार के लिए जबाब बना दोगे तो चल जाएगा, तो देखना पड़ेगा कि क्या नोटिस आए, उसका क्या कंटे आप अपनी लिख्योई बात से कैसे मुकरोगे, आप उससे कभी भी पीछे नहीं अट सकते, तो जो एक समान्य रखती है, जिसको कानून की उतनी जानकारी नहीं है, भले ही वो कितना भी पड़ा लिखा क्यों ना हो, लेकिन अगर उसकी कानून की जो नॉलिज है, वो लिम तो गलत रिपलाई बनाने से बहतर है, रिपलाई ना करना, अगर आप समझते हो कि मैठर इतना बढ़ा नहीं है, तो आप रिपलाई ही मत कीजिए, वो ज़्यादा बहतर है, क्योंकि अगर आप रिपलाई नहीं करोगे, तो हद से हद क्या होगा, वो व्यक्ति कोर्ट में जाने तो उसको कोर्ट में जाएगा गर कोर्ट पे आपके उपर केस करेगा तब ही हम सेटलमेंट की बात कर सकते हैं तब भी आप अपने वकील साथ के पास जा सकते हों और वह उनका प्रॉपर जवाब दे सकते हैं लेकिन अगर आपने गलत रिपलाई बना रखे होंगे और पिर आप अपने एडवोकेट के पास जाएंगे तो आपने पहले ही कहानी इतनी खराब कर रखिये कि आपकी लिखी हुई बातों को जुटला पाना या उन फैक्ट्स को लीगली सही तरीके से कोर्ट में प्रेजेंट कर पाना आपको डिफेंट करने के लिए वो आपके काउं प्रेजी लिखना या केस के सारे तथे सारे फैक्ट्स आपको अच्छे से पता हैं इतना ही प्रयाप्त नहीं है उस अच्छी इंगलिश और उन फैक्ट्स के बीच में जो लौ पॉइंट्स हैं उनकी जानकारी अगर आपको नहीं है तो आप अपना काम सुधारने के झाल